कानाडा में हुआ कादर खान का अंतिम संस्कार सामने आई तस्वीर है हाई फ्रेंड मैं हुनी भड़ा आप देखरें बॉली पूट बेक फास्ट दोस्तों बॉली पूट के दिगज एक्टर और राइटर कादर खान क्यासी साल के उम में निर्दन हो गया कादर खान 31 दिसंबर को दुनिया से अलविदा कह दिये और बेटे सर्फराज खान ने अपने पिता यानि कादर खान के निर्दन की पूश्टी कीथी बताया जा रहा है कैनेडा के अस्पताल में कई दिरों से उनका इलाज चल रहा था और कैनेडा के अस्पताल में कादर खान ने अंतिम सांसे भी ली दोस्तो अग सोसल मीडिया पर कादर खान के अंतिम संसकार की कुछ तस्वीरे कैनेडा से सेर की गई कुछ घंटे पहले कादर खान के इस्टाग्राम फैन पेज पे या तस्वीरे साजा की गई इन तस्वीर दोस्तों आपको बता दे कादर खान को प्रोगेसिव सुप्रा न्यूक्लियर पालसी डिसार था जिसके और उनके दिमाग ने काम करना बंद कर दिया था की हालत के बारे में जानकारी मिलने पर फैंस से लेकर फिल्म सितारे कादर खान की ठीक होने का दूआ कर रहे थे दोस्त आपको बता दे कादर खान 1937 में आफगानिस्तान के काबूल में जन्मेत उर्णे बहुत गरीबी भी देखी थी जिसमें उनका बच्पन गुजरा था का कादर खान ने 1973 में अपनी फिल्मिक क्यारिय के सुवात करने के बाद से कादर खान 300 से अधिक फिल्मों में काम कर चुके उनकी पहचान अभनेता और लेकर के रूप में हैं अमताब की कई सपल फिल्मों के अलावा कादर खान ने हिम्मत वाला कूली नंबर वन मैक खिलारी तू अनारी खून भरी मां करमा सरफरोस और धरम बीर जैसी सूपर हिट फिल्मों के संपाद लेख है दोस्तों आपको फिर से बता दू बॉलिवुड के हर्टपन मौला यानि कादर खान जाब अब हमारे बीच नहीं रहे आप उनकी आत्मा की सांती के लिए भगवान अल्ला ताला ग्रोट से प्रेय किजिए ताकि भगवान उनकी आत्मा को सांती प्रवान करें